दोस्तों, राशन कार्ड को लेकर के एक बहुत ही बड़ी अपडेट सामने आ रही है। जैसे कि हर राज्य का राशन कार्ड अलग अलग होता है, ऐसे में भारत सरकार ने एक एप्लीकेशन को लॉन्च किया है, जिस एप्लीकेशन के माध्यम से आप किसी भी राज्य का राशन कार्ड का डिटेल्स ऑनलाइन चेक कर सकते हैं। और साथ ही साथ कमाल की ये बात है कि आप आधार कार्ड नंबर से भी अपने राशन कार्ड का डिटेल्स चेक कर सकते हैं। और साथ ही साथ one nation one ration card के तहत आप अपना रजिस्ट्रेशन भी करा सकते हैं। और भी बहुत से ऑप्शन इस एप्लीकेशन में दिया गया है। तो चलिए हम आपको एप्लीकेशन पर लेकर के चलते हैं और क्या-क्या ऑप्शन दिया गया है उसके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में गूगल प्ले स्टोर से Mera Rashan एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना होगा, या हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, वहां से जाकर के आप इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर सकते हैं। जैसा कि हमारे स्क्रीन पर आप देख रहे हैं। एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने के बाद यहाँ से आपको ओपन करना है, जैसा कि हम ओपन कर रहे हैं। फिर से आपको यहाँ से अलाउ कर देना है। जैसे ही आप अलाउ करते हैं, आप इस प्रकार से आपके सामने इंटरफेस आ जाता है। सबसे पहले आप देखिए यहाँ पे रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन मिलता है, इसके बारे में भी हम बात करेंगे। और भी यहाँ पे बहुत से फंक्शन मिल रहे हैं देखने को, बहुत से ऑप्शन है, इन सभी के बारे में बारी बारी से हम बात करने वाले हैं। लेकिन सबसे पहले हम बात करते हैं रजिस्ट्रेशन के लिए। तो one nation one ration card के तहत अगर आप रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन दिया गया है। इस पर सिंपल से आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करते हैं, फिर आपको यहाँ से अपने राशन कार्ड का नंबर जो आपके राशन कार्ड पर रहता है उसको यहाँ पे डाल देना है। डालने के बाद यहाँ से सबमिट कर देना है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि हमने राशन कार्ड का नंबर डाल दिया हूँ, यहाँ से सबमिट करता हूँ। जैसे ही आप सबमिट करेंगे, आपके सामने यहाँ पे राशन कार्ड का नंबर, यहाँ पे किस स्टेट में वह राशन कार्ड है, यहाँ पे सारे डिटेल्स आपका शो कर देंगे। यहाँ पे कार्ड टाइप भी पी एच एच है, यहाँ पे शो कर दिया। यहाँ पे जितने भी उस राशन कार्ड में फैमिली मेम्बर है उनके सभी का यहाँ पे डिटेल्स शो करता है। आप यहाँ पे देख सकते हैं जो भी यहाँ पे ग्यारह फैमिली मेम्बर है यहाँ पे सभी शो करते हैं। फिर आपको नीचे की तरफ आना है, यहाँ से देखिए माइग्रेशन डिटेल्स। माइग्रेशन डिटेल्स का मतलब हुआ कि one nation one ration card के तहत आप अपने राशन कार्ड का अगर ट्रांसफ़र करना चाहते हैं दूसरे स्टेट में तो उसके लिए आपको माइग्रेशन डिटेल्स में भरना होगा और यहाँ पे टिक करना होगा जितने भी मेंबर्स का, यानी कि आप अपने राशन कार्ड का एक दो तीन जितने भी मेंबर्स का आप ट्रांसफ़र करना चाहते हैं उनको यहाँ पे सिंपल सा टिक कर दें। अगर आप अपने राशन कार्ड का सभी मेंबर्स को दूसरे स्टेट में ट्रांसफ़र करना चाहते हैं one nation one ration card के तहत, तो आपको यहाँ पे सिंपल सा सभी में टिक कर देना है। टिक करने के बाद आपको यहाँ पे नीचे आना है और यहाँ से स्टेट को सिलेक्ट कर देना है, यानी कि जिस भी स्टेट में आप अपने राशन कार्ड का ट्रांसफ़र करना चाहते हैं। मान लेते हैं कि बिहार में है, अगर आप दिल्ली में ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो यहाँ से आपको दिल्ली को सिलेक्ट कर देना है। फिर दिल्ली के किस राज्य में आप ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो यहाँ से आपको सिलेक्ट कर देना है। यहाँ से आपको माइग्रेशन डेट को सिलेक्ट करना है, यानी कि आप अपने राशन कार्ड को कब से दूसरे स्टेट में ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो यहाँ से आपको मंथ को सिलेक्ट कर देना है। फिर यहाँ से आपको ईयर को सिलेक्ट कर देना है। देन आपको यहाँ पे एक मोबाइल नंबर डाल देना है। मोबाइल नंबर डालने के बाद फिर यहाँ से माइग्रेशन रिमार्क डाल देना है कि आप किस कारण से अपने राशन कार्ड को ट्रांसफ़र करना चाहते हैं। तो यहाँ पे बहुत से कारण आपको मिल जाता है, agriculture, construction, domestic work, factory work, head loading, hotel and hospitality. यहाँ पे बहुत से ऑप्शन आपको मिलते हैं। कोई भी एक ऑप्शन को सिलेक्ट कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे सबमिट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सबमिट करेंगे आपका राशन कार्ड उस डेट से जो भी आप यहाँ पे माइग्रेशन डेट डाले हैं उसके बाद आपका राशन कार्ड दूसरे स्टेट में जहाँ भी आप सेलेक्ट किए हैं वहाँ पे ट्रांसफ़र हो जाता है। ये तो वही one nation one ration card के तहत रजिस्ट्रेशन का। अब हम बात करते हैं, फिर से आपको बैक आना है और यहाँ पे देखिए नो your entitlement का ऑप्शन दिखाई देता है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद यहाँ से देखिए राशन कार्ड का नंबर आप यहाँ पे आपको डाल देना है। राशन कार्ड का नंबर डाल करके यहाँ से सबमिट कर देना है। जैसे ही आप सबमिट करते हैं आपका यहाँ पे डिटेल्स आ जाता है राशन कार्ड का स्टेट, यहाँ पे राशन कार्ड का प्रकार, यहाँ पे राशन कार्ड का नंबर आ जाता है, यहाँ पे डीलर का नंबर भी आपको देखने को मिल जाता है। आपके राशन कार्ड पर कितने गेहूँ और कितने चावल अलॉटमेंट है, यहाँ पे देखिए बाईस के जी गेहूँ और तैंतीस के जी चावल इस राशन कार्ड पर अलॉटमेंट है। यहाँ पे प्राइस क्या है उसका दो रुपये पर केजी के हिसाब से यहाँ पे देखने को मिल जाता है। इस प्रकार से आप देख सकते हैं। या फिर आपके पास राशन कार्ड नंबर नहीं है तो आप आधार कार्ड नंबर से भी चेक कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको यहाँ पे सिंपल सा क्लिक कर देना है। फिर आपको यहाँ पे अपना आधार कार्ड नंबर या राशन कार्ड में जितने भी मेंबर्स हैं उन मेंबर्स में से किसी एक का आधार कार्ड नंबर यहाँ पे डाल कर यहाँ से सबमिट करेंगे तो आपको यहाँ पे राशन कार्ड का डिटेल्स दिखाई दे देता है। आप इस प्रकार से भी चेक कर सकते हैं। आप यहाँ से near by ration card shop देख सकते हैं कि आपके नियर में राशन डीलर कौन से है, तो इसके लिए आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करते हैं फिर आपको जीपीएस ऑन करना होगा और आपको यहाँ पे जितने भी आपके नज़दीक में आपके डीलर्स होंगे यहाँ पे देखिए उनका नाम आ जाता है। इस प्रकार से आप देख सकते हैं कि आपका राशन डीलर कौन सा है। फिर आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है one nation one ration card state को यहाँ पे आपको सिलेक्ट कर देना है कि कौन कौन से state one nation one ration card के तहत जोड़ा गया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो भी ग्रीन सिग्नल आ रहा है यानी कि उस स्टेट में one nation one ration card के तहत जोड़ दिया गया है, और जो भी रेड सिग्नल है यानी कि रेड सिग्नल वाले स्टेट को अभी one nation one ration card में नहीं जोड़ा गया है। तो इस प्रकार से आप यहाँ से देख सकते हैं। फिर यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है माई ट्रांजैक्शन, यहाँ पे आप क्लिक करके और यहाँ पे राशन कार्ड का नंबर डालने के बाद सबमिट करेंगे तो आपका जो भी राशन कार्ड पर ट्रांजैक्शन हुआ है यानी कि यहाँ पे देखिए स्टेट शो करता है, यहाँ पे ट्रांजैक्शन टाइप रेगुलर है, यहाँ पे डीलर का आईडी शो करता है, यहाँ पे आपको सेल डेट भी देखने को मिल जाता है, यहाँ पे राइस कितना मिला है, गेहूँ कितना मिला है, यहाँ पे सभी डिटेल्स आपको देखने को मिल जाता है। इस प्रकार से अपने डिटेल्स को आप देख सकते हैं। फिर आपको बैक आना है, यहाँ से आप एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को भी देख सकते हैं। यहाँ से राशन कार्ड नंबर या आधार नंबर को सिलेक्ट कर देना है। आधार नंबर या राशन कार्ड का नंबर डालने के बाद सबमिट करना है। जैसे ही आप सबमिट करते हैं, यहाँ पे देखिए अभी बिहार का मैंने राशन कार्ड नंबर डाला है तो यहाँ पे शो नहीं कर रहा है, इसलिए आप लोग अपना चेक कर सकते हैं कि आपका शो कर रहा है या नहीं, और कमेंट करके ज़रूर बताएं। यहाँ पे एक और ऑप्शन आपको मिल जाता है आधार सेटिंग का, आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे अपने राशन कार्ड का नंबर डालेंगे, या फिर आप यहाँ से आधार नंबर सेलेक्ट करके अपना आधार नंबर यहाँ डाल करके सबमिट करेंगे। तो चलिए हम यहाँ पे राशन नंबर से ही चेक करके दिखाते हैं। ये भी ऑप्शन अभी काम नहीं कर रहा है, यहाँ पे अभी कुछ प्रॉब्लम है इसलिए ये काम नहीं कर रहा है। उसके बाद आपको सजेशन फीडबैक देना हो तो आप इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे देखिए लॉगिन का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर अगर आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे देखिए ऑफिशियल लॉगिन के लिए है। यहाँ पे जो भी Pds ऑफिसर होते हैं वे लोग ही यहाँ से लॉगिन कर सकते हैं, ये जनरल यूजर के लिए नहीं दिया गया है। तो इस प्रकार से आप किसी भी स्टेट से हैं तो अपने राशन कार्ड का डिटेल्स ऑनलाइन चेक कर सकते हैं। यहाँ से one nation one ration card के तहत रजिस्ट्रेशन भी कर सकते हैं। जैसा कि आपने देखा कि हमने आपको सभी जानकारी दे दिया। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।